यार गाइस ये रॉयल एनफील्ड की एक ऐसी बाइक है जिसको मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ये आती है बहुत ज़्यादा हाई प्राइसिंग पर। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपको कंसीडर करनी चाहिए। 2024 की अगर आप बाइक या टू व्हीलर मार्केट की तरफ देखें तो यहाँ पे दोस्तों ये बाइक बिल्कुल भी इरेलीवेंट बन चुकी है। अगर आप लोग एक लेने की सोच रहे हो तो ये वीडियो दोस्तों बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। यहाँ पे आप लोग देखिए इंडिकेटर क्रोम की मिलती है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे फिट एंड फिनिश में कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है, मतलब जो फैक्ट्री से आ भी रहा है वहाँ पे दोस्तों कुछ अच्छे से चेकिंग शायद से नहीं हुई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो एसेसरीज़ वगैरह है यहाँ पे लोडेड है, जो यहाँ पे सम गार्ड वगैरह है, लेग गार्ड वगैरह है, सब कुछ दोस्तों आपको एज एन एक्सेसरीज़ खरीदना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे इसकी जो प्राइस है two lakh forty nine thousand approx on road Kolkata, वो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो इसकी एक्सेसरीज वगैरह है, जो फुटरेस्ट वगैरह है, सब चीज़ दोस्तों आप लोग कुछ ना कुछ आपको मिल जाएगा अपग्रेडेशन की तरफ। तो यहाँ पे दोस्तों बीस से तीस हज़ार तो आप लोगों को ऐसे ही लग जाएगा कंपनी से, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बुलेट लेने के बाद बहुत लोग बाहर से खर्चा करके अपना बाइक जो अपडेट करते थे, लेकिन दोस्तों अभी रॉयल एनफील्ड इतनी ज़्यादा स्मार्ट हो चुकी है, वो चाहते हैं कि वो जो आफ्टर मार्केट वाला खर्चा है ना, जो आप लोग बाहर वाले को देते थे, वो कंपनी खुद रखना चाहती है। यहाँ पे दोस्तों यह है bullet 350 की टॉप मोस्ट वेरिएंट। यहाँ पे मैट कलर में आपको सब कुछ देखने को मिल जाता है। पी शूटर टाइप की यहाँ पे आपको एग्जॉस्ट देखने को मिलता है। कुछ यहाँ पे ऐसा है, कुछ नया बोलने को इस बाइक के बारे में है नहीं। एयर कूल्ड इंजन है 350 सीसी का, तो यहाँ पे दोस्तों लॉन्ग स्ट्रोक इंजन है, तो यहाँ पे ट्राइड एंड टेस्टेड है मीटियोर से ये इंजन आपको मिल रहा है। बहुत सारे बाइकों में आप लोग देख ही सकते हो। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ कंसिडर करने वाली है, यहाँ पे दोस्तों ये जो ढाई लाख वाला बाइक है, यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखिए dual channel ABS as standard मिलता है। यहाँ पे दोस्तों जो कलर आपको देखने को मिलता है वो दोस्तों मतलब इस कलर के लिए आपको देना पड़ेगा बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखिए फोटो में देखिए ये दोस्तों जो बाइक है जो स्टैंडर्ड मॉडल है दो, तो यहाँ पे दोस्तों आपको मरून में मिलता है, ब्लैक में भी मिलता है, बस यहाँ पे क्रोम का ज़्यादा यूज़ किया गया है और दोस्तों यहाँ पे ग्लॉसी कलर है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको बीस हज़ार रुपये कम देना पड़ेगा, जो कि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होने वाली है। और गाइज मैट कलर की तरफ मत जाइए, यहाँ पे आप लोग मैट पीपीएफ भी बाद में करवा पाओगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टू फोर्टी नाइन यहाँ पे जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। और दोस्तों यहाँ पे जो बीस हज़ार एक्स्ट्रा आप लोग मैट कलर के लिए खर्चा करने वाले थे, उसको दोस्तों आप लोग मतलब जो एलॉय व्हील है, जो मतलब जो एक्चुअली में इस बाइक को ट्यूबलेस कर देगा और काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट होगा लॉन्ग राइड के लिए, वो दोस्तों आप कर पाओगे। यहाँ पे एलॉय व्हील के साथ जो टायर की सेटअप भी आएगा वो दोस्तों बीस हज़ार के अंदर आसानी से आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग टॉप वेरिएंट को बिल्कुल ही भूल जाइए, आप लोग स्टैंडर्ड वाला लीजिए, मैट चाहिए तो पीपीएफ करवा लीजिए। और दोस्तों यहाँ पे जो एलॉय व्हील का सीन है उसको आप अपग्रेड कर लीजिए रॉयल एनफील्ड की ऑफिशियल की तरफ से। वैसे दोस्तों यहाँ पे जो रॉयल एनफील्ड की ऑफिशियल वाले जो एलॉय व्हील है वो अभी डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे रॉयल एनफील्ड को मतलब छपाना है पैसा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मेक it yours में अगर आप लोग देखेंगे तो बुलेट में आप लोग कोई भी एलॉय व्हील का ऑप्शन नहीं करवा पाएंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो एलॉय व्हील का सिस्टम है या दोस्तों जो सेटअप है पूरी तरीके से सेम है। तो यहाँ पे दोस्तों कंपनी की तरफ से थोड़ा बहुत एक स्कैम आप लोग देख सकते हो, लेकिन दोस्तों शायद से आपको कहीं और मार्केट में आफ्टर मार्केट अगर मिल जाए तो आप उसको अपग्रेड कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे इतनी भारी भरकम बाइक अगर एक ट्यूब, अ, बाइक होगी, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी है पुराना वाला बुलेट, वो अभी तक स्पोक व्हील में है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत झेलना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो टायर है बहुत ज़्यादा फ्लैट हो जाता है, तो यहाँ पे धक्का मारने में दोस्तों बहुत ज़्यादा मुश्किल फेस करना पड़ता है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग इस वीडियो को अभी तक देख लिया है, शायद से आप लोग इस बाइक को ख़रीदना चाहते हो, तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखिए टैंक के ऊपर दोस्तों आपको कुछ मैट और ग्लॉसी का फिनिशिंग देखने को मिलता है। सीट दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। दोस्तों ये जो सीट है ना, ये भी कुछ एक्सेसरीज की तरफ से आते हैं। यहाँ पे दोस्तों ये मेक it yours वाला एक बाइक था, तो यहाँ पे जिन्होंने भी इस बाइक को ख़रीदा है तो उनके लिए शोरूम पे खड़ा हुआ था। यहाँ पे दोस्तों जो एक्सेसरीज वगैरह है आपको देखने को मिल जाएगा। वैसे दोस्तों यहाँ पे अभी बात कर लेते हैं इसकी जो प्राइस है या दोस्तों जो फाइनेंस वगैरह इसकी स्कीम है या दोस्तों आपको कितना रुपए देना पड़ेगा इस बाइक के लिए, तो उसके बारे में दोस्तों अभी एक बार बात कर लेते हैं। क्या दोस्तों ये बाइक आपके लिए है या नहीं, क्या दोस्तों आप इस बाइक को अफोर्ड कर सकते हो, कितनी ज़्यादा सैलरी होनी चाहिए अगर आप लोग इस बाइक को लेना चाहते हो, उसको एक बार देख लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप लोग फाइनेंस स्कीम देख सकते हो, थर्टी परसेंट अगर आप लोग डाउन पेमेंट करते हो तो अगर इंटरेस्ट रेट दस के अगर आसपास होती है, किसी के लिए नाइन परसेंट होता है, किसी के लिए इलेवन परसेंट होता है, जो कि दोस्तों आपकी सिबिल स्कोर के ऊपर डिपेंड करती है। उस हिसाब से दोस्तों अगर आप लोग देखें तो इसकी दोस्तों ई एम आई आती है कुछ तीन हज़ार सात सौ के आसपास, तो आप लोग चार हज़ार पकड़ के चलिए। वैसे दोस्तों यहाँ पे एक रूल है fifty thirty twenty budget ruling का, तो दोस्तों मैं कोई फाइनेंस का बंदा तो नहीं हूँ, लेकिन दोस्तों आपको एक अच्छी सी आइडिया दे सकता हूँ जो कि दोस्तों आपको लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगा, ताकि आप अच्छे से कैलकुलेट कर पाओ। यहाँ पे आप लोग देखिए फिफ्टी परसेंट दोस्तों आपकी एसेंशियल और नीड्स के लिए है, ट्वेंटी परसेंट दोस्तों सेविंग्स के लिए होता है, और थर्टी परसेंट दोस्तों आप एक्सपेंड कर सकते हो अपनी शॉपिंग वगैरह अपनी इच्छा के ऊपर। जिस हिसाब से दोस्तों अगर आपकी सैलरी हुआ पंद्रह हज़ार भी, तो दोस्तों उसकी थर्टी परसेंट हो गया चार हज़ार पाँच सौ। तो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा बहुत इसकी अगर मेंटेनेंस भी पकड़ लेते हैं तो यहाँ पे साढ़े चार हज़ार इसकी मेंटेनेंस हो गई, जहाँ पे दोस्तों पेट्रोल की जो कॉस्ट है वो इंक्लूड नहीं है। तो उस हिसाब से दोस्तों आप लोग छः साल के लिए या पाँच साल के लिए यहाँ पे ई एम आई करवा सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार ही है, अगर आप इस बाइक को ले रहे हो तो आप दोस्तों बिल्कुल बिल्कुल मतलब कोई और चीज़ नहीं खरीद सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों पंद्रह हज़ार बिल्कुल कम करके मैंने बोला है, अगर आपकी सैलरी कुछ बीस या पच्चीस हज़ार या उसकी ऊपर है तभी दोस्तों आपको ऐसी ढाई लाख वाली बाइक के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हम लोग प्लानिंग बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ई एम आई की तरफ जस्ट देखते हैं कि इतना ज़्यादा इतना कम ई एम आई हम लोग दे देंगे, लेकिन दोस्तों उसके साथ काफ़ी ज़्यादा खर्चा भी एड ऑन हो जाता है, लाइबिलिटी है ये चीज़। ये दोस्तों मतलब फ्यूचर में आपको कोई भी मतलब इनकम करके नहीं देगी अगर आप लोग बाइक के थ्रू इनकम नहीं करते हो तो। सोच समझ के लीजिएगा, अगर आपकी इनकम कुछ बीस पच्चीस हज़ार के ऊपर है तभी दोस्तों आप लोग इस बाइक को लीजिए।
आराम से लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बहुत लोग बाइक को ले लेते हैं लेकिन दोस्तों यहाँ पे लोन रीपे नहीं कर सकते, इसलिए दोस्तों बहुत ज़्यादा बाइक बैंक पुल भी कर लेता। तो यहाँ पे दोस्तों एक अगर दो या ढाई लाख के ऊपर की बाइक के बारे में आप लोग सोच रहे हो तो फाइनेंस स्कीम देखिए, यहाँ पे जो फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी वाला जो रूल है फाइनेंस का उसको ध्यान में रखिए। उसके बाद दोस्तों इस बाइक की तरफ जाइए। बाइक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ट्राइड एंड टेस्टेड इंजन है, इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह आपको इंटरनेट में सभी जगह पे मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों मेरे भाई लोग, मेरे दोस्त लोग, जो लोग प्रॉब्लम करते हैं वो दोस्तों इस फिनेंस वाले चीज़ में प्रॉब्लम करते हैं। यहाँ पे दोस्तों लोग इतना ज़्यादा खो जाते हैं बाइक के बारे में कि मुझे ये बाइक चाहिए, सपना देख लेते हैं, तो लोग ज़्यादा कुछ नहीं सोचते हैं, दिमाग भी काम भी नहीं करता है। यहाँ पे दोस्तों इतनी ज़्यादा चकाचौंध वाली ये दुनिया है, मतलब लोग शो ऑफ करने के लिए बिल्कुल बिल्कुल रेडी होते हैं हर टाइम पे। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे भाई इंटरनेट पे आपको मिल जाएगा ऐसे हर एक मतलब वीडियो में कि आप ये बाइक को ले लीजिए, इतनी ज़्यादा बढ़िया है, इतनी ज़्यादा कम प्राइस है। लेकिन दोस्तों आपके बारे में कोई भी नहीं सोचेगा, कोई भी नहीं बोलेगा। तो इस तरीके का एक अलग सा वीडियो मैंने बनाने का सोचा है, तो आपको एक फिनेंस का भी आइडिया लग जाएगा कि आपको कौन सी बाइक लेना है, आपकी इनकम कितनी होनी चाहिए, या आपको ऐसी बाइक लेना चाहिए, या दोस्तों आप जो बाइक सोच रहे हो क्या दोस्तों आप उस बाइक को लेना सच में अफोर्ड करने वाले हो, मतलब अफोर्ड कर सकते हो। ये दोस्तों आपको कोई भी नहीं बताएगा, कोई भी बैंक वाला नहीं बताएगा। दोस्तों शोरूम वाले और बैंक वाले बैठे हुए हैं आपको डेट देने के लिए, लोन देने के, क्योंकि दोस्तों अगर आप लोन नहीं लेंगे तो दोस्तों उनके लिए जो उनका बिजनेस है बैंक वालों का वो बंद हो जाएगा। दोस्तों वीडियो वन परसेंट भी इन्फॉर्मेटिव लगा या हेल्पफुल लगा तो चैनल को SUBSCRIBE करके वीडियो को LIKE और SHARE कर दीजिए, और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं इस वाले वीडियो में, till then stay safe and keep riding.